नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है विजय शुक्ला और आप देख रहे हैं Gyan guru India का यूट्यूब चैनल। दोस्तों, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, आज हमारे पास जो टॉपिक है वो है stocks वर्सेस शेयर। सबसे पहले मैं दोस्तों आप लोग बताऊंगा let's learn how to earn. ये पहली हेडिंग है मेरी जो ऊपर आप देख रहे होंगे इस वीडियो में। इसके बाद नीचे लिखा है बेसिक्स फॉर बिगनर। सो सबसे पहला सवाल हमारे आपके किसी के भी दिमाग में जो आता है वो स्ट्राइक करता है, वो होता है stocks वर्सेस shares, दोनों में अंतर क्या होता है। आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आप लोगों को ये पूरी जानकारी देने वाला हूँ stocks और shares में डिफरेंस क्या होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें और Share Market से रिलेटेड आपकी जो भी क्वेरीज हैं वो आप कमेंट बॉक्स में जानें, और अगर आप कोई नई वीडियो चाहते हैं तो उसको भी ज़रूर डालें, जिससे कि मैं आप लोगों के लिए सारे कंटेंट्स दे सकूं। Share Market का A to Z basics to beginner to जितने भी लेवल्स होते हैं सारे लेवल्स की वीडियोस मेरे पास हैं, मैं उसको आप लोगों के लिए अपलोड, अपलोड करूँ। दोस्तों लेट सपोज़ अगर हमारे पास किसी कंपनी के 10 shares हैं और किसी कंपनी के 10 stocks हैं, तो इन दोनों का अंतर क्या होता है। अगर हम बोलते हैं कि हमारे पास 10 stocks हैं, इन that case हमारे 10 अलग-अलग कंपनियों के stocks हैं। इसका मतलब ये होता है 10 अलग-अलग कंपनियों के stocks, ठीक। Stocks का मतलब होता है कंपनी को रिप्रेजेंट करता है। लेकिन अगर हम उसी जगह बोलते हैं हमारे पास 10 shares हैं, that means किसी एक कंपनी के 10 shares हो सकते हैं या अलग-अलग कंपनियों के 10 shares हो सकते हैं। अब ये 10 shares हमारे अलग-अलग कंपनियों में एक एक हिस्सा हो सकता है, सब मिला के 10, या किसी एक कंपनी का भी 10 शेयर हो सकता है। तो दोनों में बेसिक डिफरेंस यही होता है दोस्तों। Stocks का मतलब होता है जो कंपनी का नाम होते हैं, अलग-अलग कंपनियों को stocks बोलते हैं Share Market की भाषा में। अगर ये वीडियो पसंद आई दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और मेरी अगली वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.